अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. This is me Hina Asif. I hope आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। इस छोटी सी वीडियो के अंदर आज मैं आप लोगों के साथ एक glitter शेयर करने वाली हूँ। अगर आप लोग भी चाहते हैं कि आपका eye makeup लुक इतना प्रोफेशनल और ब्यूटीफुल सा लगे। ग्लिटर्स आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में है और जब बात की जाए bridal makeup की तो ग्लिटर्स के बगैर bridal makeup डन होता ही नहीं है। तो आज मैं आप लोग के साथ ऐसा glitter शेयर करने वाली हूँ जो कि बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है। अगर हम हल्का सा भी टच दें अपने eye makeup में तो वो हमारे makeup में चार चांद लगा देता है। कौन सा glitter है, किस तरीके से मैंने अप्लाई किया है जिसके बाद ये इतना खूबसूरत सा eye makeup लुक कंप्लीट हुआ है, तो वीडियो को एंड तक देखना है, बिल्कुल स्किप नहीं करना है। वीडियो को अभी के अभी लाइक कर दीजिए, चैनल पे नहीं है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल के आइकॉन को भी प्रेस कर दीजिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस eye makeup के अंदर जो मैंने glitter यूज़ किए वो musfirah cosmetics का ये ट्रांसपेरेंट चंकी glitter है और musfirah cosmetics की ही ये ग्लू है। यहाँ पर मैंने अपना eye makeup लुक कंप्लीट कर लिया है। अगर आप लोगों ने अभी तक इस लुक की वीडियो नहीं देखी तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको लिंक मिल जाएगा, ऊपर I card पे भी मैं इसका लिंक दे दूंगी, तो इस लुक की कंप्लीट वीडियो आप लोगों को मिल जाएगी, तो ज़रूर देखिएगा। हम बात कर रहे हैं glitter की, तो यहाँ पर जो मैं glitter यूज़ कर रही हूँ musfirah cosmetics का Transparent Glitter है। पहले ग्लू को अप्लाई कर लीजिए अच्छे तरीके से और फिर अप्लाई करने के बाद फ़ौरन आपको glitter नहीं लगाना है। एटलीस्ट थर्टी सेकंड का आप लोग को स्टे देना है ताकि आपकी जो ग्लू है वो सेमी ड्राई हो जाए। सेमी ड्राई ग्लू के ऊपर जब हम glitter अप्लाई करते हैं तो हमारे glitter बिल्कुल अच्छे से स्टक हो जाते हैं, हमारे आईज़ के ऊपर कोई क्रीज लाइन नहीं पड़ती है और ना ही हमारे glitter जो है झड़ते हैं। तो अगर आप लोग भी beginners हैं और अभी नया नया makeup करना सीख रही हैं तो भी glitter को एप्लीकेशन करने का ये बेहतरीन तरीका है। कभी भी गीले ग्लू के ऊपर आप लोगों को glitter अप्लाई नहीं करना है, चाहे आप बारीक glitter लगा रहे हो, चाहे आप डस्ट glitter यूज़ कर रहे हो या आप चंकी glitter यूज़ कर रहे हो। तो जो मैं glitter यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ musfirah cosmetics है, इसको अप्लाई करने के बाद eye makeup का फिनिश फाइनल लुक आप देखें, देखिएगा कि कितना खूबसूरत आने वाला है। यहाँ पर मैंने फिंगर के हेल्प से glitter को अप्लाई कर रही हूँ और बहुत ज़्यादा भर भर के मैंने नहीं लगाया, बिल्कुल लाइट से glitter अप्लाई किया है। तो शाइन आप देखिए glitter की कितनी अच्छे से शाइन आई है इस glitter की। और Transparent Glitter इतना अच्छा मुझे इसलिए भी लगता है कि हम इसको किसी भी कलर के ऊपर लगाएं तो ये एज इट इज़ हमें लुक देता है। ऐसा नहीं है कि हमने येलो के ऊपर हमें येलो ही glitter लगाएं। अगर आपके पास येलो कर, makeup कर रहे हो आप और आपके पास उसकी मैचिंग का glitter नहीं है तो आप Transparent Glitter को उठाइए, आंख बंद करके लगा दीजिए। अगर आप लोग के पास glitter में Transparent Glitter नहीं है तो भाई इसको अपनी वैनिटी का हिस्सा लाजमी बनाइए, क्योंकि ये बहुत खूबसूरत लुक देता है और मैं bridal makeup में इसको बहुत ज़्यादा यूज़ करती हूँ। musfirah cosmetics से ये glitter आपको रीज़नेबल प्राइस में मिल जाएगा। आपको मेरा कोड यूज़ करना है Hina Asif zero one zero one code के साथ आप लोग musfirah cosmetics की कोई भी प्रोडक्ट बाय करेंगे तो आपको एक अच्छा डिस्काउंट मिलेगा, और चाहे वो glitter हो या इनकी कोई भी प्रोडक्ट हो, तो बहुत ही रीज़नेबल प्राइस के अंदर आपको इनकी प्रोडक्ट मिल जाएगी। लुक आप देखें कि कितना खूबसूरत लग रहा है glitter लगने के बाद।
और musfirah cosmetics का नंबर भी मैं नीचे मेंशन कर दूंगी। इनका इंस्टाग्राम का पेज है musfirah cosmetics के नाम से। I hope मेरी छोटी सी वीडियो आप लोगों को ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़ एंड बाय बाय।